नमस्कार नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel the pharma medicine में। दोस्तों, आज हम आपको निकोरान फाइव टैबलेट से जुड़ी सारी इन्फॉर्मेशन अपने यूट्यूब चैनल पर देंगे कि इसका उपयोग कहाँ किया जाता है, इससे संबंधित हमको क्या क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए, इसका मेन इंडिकेशंस क्या है और ड्रग इंट्रैक्शंस क्या है, classification क्या है और इससे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन हम अपने YouTube channel the pharma medicine पे देंगे। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लास्ट तक देखना न भूलें। दोस्तों, निकोरान फाइव टैबलेट्स में आपका निकोरेंडिल टैबलेट पाया जाता है, जो कि इसका उपयोग जो है किन इंडिकेशंस में किया जाता है। पहला इंडिकेशंस तो होता है कि ऐसे पेशेंट जिनको हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम हुई होती है या हृदय से संबंधित कोई भी विकार हुआ रहता है या कोई भी प्रॉब्लम उनको हुई रहती है, तो वहाँ पे इसका उपयोग किया जाता है by the your cardiologist and physicians. तो दोस्तों दोस्तों इसका दूसरा जो इंडिकेशंस है वो हार्ट फेलियर के केस में भी किया जाता है। और आपका एंजाइना एंजाइना एक ऐसे इंडिकेशंस होती है जहाँ पे आपको आपकी छाती में एक दर्द टाइप का होता है, तो वहाँ पे भी इस दवा का उपयोग किया जाता है। इसके और भी इंडिकेशंस हैं, जैसे कि इसको कोरोनरी कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ में किया जाता है, angina with the non obstructive coronary artery disease में इसका उपयोग किया जाता है। इसके जो विभिन्न इंडिकेशंस हैं वो हमको हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम से में ही इसका उपयोग किया जाता है। दोस्तों, इसके इसका उपयोग क्या है या इसको यूज करने से हमारे शरीर पे क्या-क्या उपयोग होते हैं, तो दोस्तों ये निकोरंडिल जो है वो डायलेट कर देता है ब्लड वेसल्स को और इम्प्रूव करता है ब्लड फ्लो को, जो कि डिक्रीज करता है इंसिडेंस ऑफ एंजाइना को। हमारे जो ब्लड वेसल्स होती हैं उसमें निकोरंडिल अगर हम यूज़ करते हैं तो वो ब्लड वेसल्स को डायलेट करके काम करता है। जैसे हमारे हार्ट में जहाँ भी ब्लड सप्लाई नहीं हो रही थी है, वो नहीं होती है, तो निकोरेंडिल अगर हम देते हैं तो वो हंड्रेड माइक्रो वेसल्स तक ब्लड सप्लाई करने में सक्षम है। मतलब जो छोटे-छोटे ब्लड वेसल्स होती हैं वहाँ भी ये ब्लड को सप्लाई करके काम करता है। दोस्तों, इसके classification के ऊपर आते हैं कि इसका classification क्या है। तो इसके classification के ऊपर आते हैं तो इसका classification जो है ये पोटेशियम चैनल ओपनर का काम करता है और ये नाइट्रेट लाइक एक्शन भी देता है। तो ये पोटेशियम चैनल ओपनर में इसका निकोरेंडिल आता है और जो कि ट्रीटमेंट किया जाता है चेस्ट पेन और एंजाइना के लिए। दोस्तों, इसके Dosing के ऊपर आते हैं कि निकोरान को आपको कैसे यूज करना है। तो दोस्तों, निकोरान जो है वो अगर आप फाइव एम जी यूज करते हैं तो इसको दो बार यूज किया जाता है।
आप ओडी भी यूज कर सकते हैं, लेकिन आपके डॉक्टर जो cardiologist आपको जैसे भी रेफरेंस दें उस हिसाब से आप इसका उपयोग करिए। अगर आप इसको फाइव एम जी दो बार यूज करते हैं तो फाइव एम जी सुबह और शाम दो टाइम यूज कर सकते हैं। इसमें खाने की मतलब अगर आपको खाना नहीं खाते हैं या खाने के बाद भी लेते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आप खाना नहीं खाते हैं तो इसका कोई प्रभाव पड़ेगा या खा के खाते हैं तो इसका कोई प्रभाव पड़ेगा। आप दोनों इंडिकेशंस में इसको खा सकते हैं। अगर खाना नहीं खाएँ तब भी खा सकते हैं, अगर खाना खाएँ हैं तब भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। तो दोनों इंडिकेशन में आप Nikoran का उपयोग कर सकते हैं, दोनों समय में ये सेफ मेडिकेशन है। दोस्तों इसकी Dosing जो है वो ओडी या बीडी हो सकती है। अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम्स है, अगर आप में एंजाइना के प्रॉब्लम्स ज़्यादा हो रही है तो वहाँ पे डॉक्टर या cardiologist जो है वो बीडी डोज में लिखता है, मतलब आपको दो बार फाइव एम जी सुबह शाम इसका उपयोग करना है। दोस्तों इसके Side-effects के ऊपर आते हैं, इस दवा के क्या क्या Side-effects हैं। तो दोस्तों इसके Side-effects के ऊपर आते हैं तो इसमें हेडेक है, आपको वोमिटिंग की प्रॉब्लम है, वीकनेस आता है, फ्लशिंग की प्रॉब्लम है, ड्राउजनेस टाइप का रहता है। ये सारे कॉमन Side-effects इस दवा के साथ में। दोस्तों इसके कुछ कंपटीटर्स की बात करें कि मार्केट में इसके कंपटीटर्स क्या-क्या हैं, जो कि अगर आपको Nikoran या निकोरेंडिल नहीं मिल रहा है तो आप उसको कैसे परचेस कर सकते हैं। दोस्तों Nikoran भी आपका Nicorandil tablet में मिलता है, निको स्टार है, निकोड्यूस है, केकॉर जो है वो मैक्लियोड फार्मास्यूटिकल का है। तो ये सारे इसके कॉमन कंपटीटर्स ब्रांड हैं जो कि मार्केट में ईजिली अवेलेबल हैं। आप वहाँ से इसको खरीद के परचेज करके खरीद सकते हैं। दोस्तों जो Nikoran आता है वो टोरेंट फार्मास्यूटिकल द्वारा बना के मार्केट में ईजिली अवेलेबल है। तो ये डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे ली जाने वाली मेडिकेशन है। अगर आप डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे नहीं उपयोग करते हैं तो, तो इस दवा का उपयोग आप ना करें, क्योंकि ये हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए ही यूज़ की जाती है। आप इसको ऐसे यूज़ मत करें, डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे, डॉक्टर के सलाह पे ही इसका उपयोग करें। दोस्तों इस दवा के कुछ ड्रग इंटरेक्शंस हैं, मतलब इसको आप किन दवाइयों के साथ में यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें निकोरेंडिल का जो ड्रग इंटरेक्शंस है वहाँ पे जैसे आपको सिल्डेनाफिल, टडानाफिल, इन सारी दवाइयों के साथ में इस दवा का उपयोग नहीं करना है। जैसे मैनफोर्स के साथ में आपका इसको उपयोग नहीं करना है, वियाग्रा के साथ में इसका उपयोग नहीं करना है, मैग्नेलिस के साथ में इसका उपयोग नहीं करना है। जहाँ पे भी आपको टडानाफिल या आपको डेपोक्सिटिन या ये सारी टैबलेट्स के साथ में इसका उपयोग नहीं करना है, क्योंकि अगर आप इसका उपयोग करते हैं तो इसके जो Side-effects हैं वो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत कर देते हैं, क्योंकि जो सिल्डेनाफिल और टाडालाफिल है वो आपको प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकती है अगर आप Nikoran के साथ में उस दवा का उपयोग कर रहे होते हैं। तो अगर आप ऐसा करते हैं तो आप अपने डॉक्टर के साथ बार एक बार ज़रूर सजेशन लीजिए और डॉक्टर के सलाह पे ही उस दवा का उपयोग करिए अगर आप जो है निकोरेंडिल यूज कर रहे होते हैं। दोस्तों इस बॉटल के स्टोरेज के ऊपर आते हैं कि इसको आपको कितने डिग्री सेंटीग्रेड पे इसको स्टोर करना है। तो दोस्तों इसके स्टोरिंग के ऊपर आते हैं तो टू टू एट मतलब दो से आठ डिग्री सेंटीग्रेड पे आपको इसको रखना है, जहाँ पे ऐसे कंडीशंस में, और इसको आपको सनलाइट से दूर करना है। दो से आठ डिग्री सेंटीग्रेड पे आप इसको रख सकते हैं और ऐसी जगह पे रखिए जहाँ पे इसमें मॉइस्चर ये सारी चीज़ कंटेन ना हो। दो से आठ डिग्री सेंटीग्रेड पे ही इसको रखिए, नहीं तो इसमें जो है ये टैबलेट की इफिकेसी कम हो सकती है। तो दोस्तों हमारा वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपना प्यार देना ना भूलें। Thank you so much for watching our video.